हेलो फ्रेंड्स आइम डॉक्टर रोहिद गोयल और आज हम बात करने वाले हैं एक्जाइमर लेजर के बारे में दिस इस दा बैस्ट एक्जाइमर लेजर और यह 308 नानोमीटर की मोनो क्रोमेटिक लेजर है और इसका बैस्ट पार्ट यह है कि हम इसे विडियोगों के कुछ इस पर जहां पर पैच है सिर्फ वहां पर हम डारेक्ट ली टारगेट कर सकते हैं जैसे फोटो थेरपी में हम देखें तो फोटो थेरपी में चेंबर होता है और जहां पर इसकिन हमारी नॉर्मल है उस एरिये में भी वह एक्सपोजड होता है मगर एक्जाइमर लेजर का बेनिफिट यह है कि अगर पैच बहुत छोटा सा है तो हम इस टाइब के मॉडियूल की हेल्प से उस पर्टिकलर पैच को टार्गेट कर सकते हैं और हमारी नॉर्मल स्किन पे इस लेजर का कोई नेगेडिव इफेक्ट नहीं आथा और 308 नानोमेटर की जो लेजर है यह बिल्कुल परफैक्टली मोनोक्रोमेटिक रेज निकालती है जो आपके मैलनोसाइट को रीविल्ड करने में और मैलनिन को रीजनेरेट करने में बहुत हैल्फुल होती है इसके अलावा हम विटीलिकों के अलावा हम सोराइसेज में एक्जीमा में एलोपेशिया में भी इसके एच्छे रिजर्ट्स देखने को मिलते हैं तो अगर आपको किसी टाइप की कोई प्रॉब्लम है और आप ल्यूकोडर्मा से या फिटीलिकों से आप परेशान है तो आप एक्जाइमर लेजर की हलप ले सकते हैं मैं आपको दिखाता हूं कि यह कैसे वर्क करती है और इसमें एक और बेनिफेट है कि हम जो जितनी एनरजी इसमें एनरजी सैट करने का ऑप्शन होता है और जितनी एनरजी हम डिलीवर करना चाहते हैं बिल्कुल प्रफेक्ट यह कहरी है तो आप मुझसे का सकते हैं थैंक यू झाल